पाकंडी बाबा को लेकार हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं हर दिन स्वेंबू बाबा के अलगलग चेहरे सामने आ रहे हैं आप लोग कुछ लोग दावा कर रहे हैं कि बाबा को मोहिनी मंद्र आता है वो इसी मंद्र की शक्ति को लेकर के सब को अपने वश्च में कर लेता है क्या है पाखंडी बाबा के उल्लू साथना की कहानी आई ये इस रिपोर्ट के सरी ये देखते हैं पाखंडी बाबा का मोहिनी मत्र उल्लू साथने से काली शक्तियों परवश वशी करण के खेल का माहित खिलाडी श्वैंभू बाबा जिसके पास खिची चली आती थी महिला भर साल दो हजार दो अमावस की राद तंत्रस साधना करते वालों का सबसे पसंदिता थे कहते हैं उस राज सुरजबाल जाटब नाम का इस शक्स भी समशान घट भूचा था आधी राद का वह शारो तरफ घुप अंधेरा सिर्फ खामोशी और अंधेरी की गोच से निकली एक रह से मईड़ा अंधेरे में दूर कहीं मंत्रो चारण की आवाजें आ रही थी अंधेरे को चेती एक रोश्नी आगरा वालो को दिखाई दे रही थी लेकिन उस राद का सच कोई नहीं चानता सिवाए सूरजबाल जाटब के यह कहानी है सूरजबाल के पाखंडी बाबा बनने की यहां के लोग कहते हैं कि उल्लू की साधना कर बाबा ने काली सक्ति और मोहिनी मंत्र पर सिद्ध हासिल की है सूरजबाल जाटब ने इनी काली सक्तियों के मादब से दौलत और सौरत हासिल की है लेकिन दाबा किया जाता है कि यह काली सक्तियां बली मांगती है उस दिन सम्शान घाट में सूरजपाल की उल्लू साधना के बाद उससे साकार हरी नाम मिला अब काली शक्तिया उसके कमजे में थी मोहिनी मंत्र से वो जिसे चाहता अपने वश में कर लेता लोग कहते हैं कि इसी मंत्र की बदौलत उसने लोगों पर वशी करण किया और महिला ये लड़किया उसकी उन खिची चली गई महिला भक्तों से हर वक्त घिरा रहने वाला सूरजपाल जाटाओ उन पर मोहिनी मंत्र चलाता था सूरजपाल जाटाओ जो खुद को बोले बाबा कहता था जो खुद को देवता कहता था भगवान कहता था वो महिलाओं को मोहित करने के लिए ऐसे मंत्र का इस्तमाल करता था जिससे महिलाई उसके परीब खीची चलिया दिती दावा किया जा रहा है कि बाबा के पास एक ऐसा मोहिनी अंत्र है जिससे वुखकम उम्र की लड़कियों को आकरशित करने का द्भोंग रश्टा था इसी हतकंडे को उसने भक्त मोहिनी मंत्र का नाम दिया था हाला कि कासगरच में सुरजपाल जाटव के मोहिनी मंत्र की अलग-अलग कहानिया है महिलाव से घिरए रहने के लिए सुरजपाल जाटव ने कैसे सुवांग रचा था उससे भी जानिये महिलाव को मोह पाश में फसाने के लिए सुरजपाल जाटव बाहर से लड़किया बुलवाता था दावा क्या जा रहा है कि इन लड़कियों को बाबा के सामने रूपक बना कर लाया जाता था इसके बाद लड़किया दूद में नहाती थी स्नान के बाद ये सब बाबा को खीर खिलाती थी खीर चकने के बाद सूरजपाल जाटों लड़कियों के साथ जूम कर डांस करता था रूपक बन कर आई लड़कियों को सूरजपाल जबरन डांस करवाता था एक बार उसने मोहिननी मंत्र चलाना शुरू किया इसके बाद सूरजपाल जाटव महिला भक्तों के साथ रासलीला का स्वांग भी रष्टा चला गया। जन्मास्टमी की तेवहार पर सूरजपाल जाटव कानहा का रूप धरकर रास रचनी के परपंचु भी दिखाता था। बाबा खुद को काना का रूप धर कर ढोंग करता था लेकिन गोपियां बनी महिला भक्त नॉर्मल कपड़े में ही रहती थी कि जन्माइश्टी में पंद्रह गश्त अपना जनम दिन मनाते थे तो यहां डेकलिर करते हैं सोने का जूला पड़ेगा उसमें जूलेंगे कनिया जी बन करके जन्म होगा इनका वाहां देगे तो वही रस्षा पड़ा आपने आराम से भाई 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 जूलाए आपने तो सबसे डिरामनी कहानी आश्रम से जुड़ी महिला भक्तों की है सूरजपाल बाबा के आश्रम में उसके सारे काम के लिए सिर्फ महिला भक्तों को रखा जाता है महिला भक्त बाबा के लिए क्या क्या करती है इसकी जो जनकारी सामने आई उसके मताबिक बाबा की सेवा में स सामान्य नैन नक्ष की महिला भक्तों को भगा दिया जाता है महिला भक्तों को घरसीद कर आश्रम से बाहर निकाल दिया जाता है और वो ये सब मोहिनी मंत्र के दंपर करता है काली शक्तियों के जादू से वो महिलाओं और लड़कियों को वश्मे कर लेता है दावा ये भी किया गया कि मोहिनी मंत्र के कारण ही किसी लड़की ने आज तक उसे खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाई लेकिन पाखंडी बाबा के काले समराज़ पर अब इनसाफ की रोशनी पड़ चुकी है बाबा का चहरा सब के सामने आचुका है जो से भगवान नहीं माते थी सच सामने आने के बाद नफरत करने लगी है यानि देद लगी लेकिन पाखंडी बाबा का सच सामने आ ही गया ब्यूर रपोर्ट नंयूज़स आज़ी बाबा सुरजपाल की दुनिया जितनी रहस में थी उससे भी ज्यादा रहस में उसकी आर्मी थी जियां उसकी सेना में सिर्फ पूरुशी नहीं बल्कि वर्दीधारी महिलाएं भी तेनात रहती थी इन मेला सुरक्षा कर्मियों को अलग अलग सिम्मेदारी दी जाती थी इसके साथ की बाबा की निजी सेना में ब्लैक कैट कमांडो और गरुड कमांडो भी तेनात रहते थे इस रिपोर्ट में देखिए बाबा का रहस में लोग बाबा के रहस में लोग की प्राइवेट आर्मे बाबा के खतरनाक ब्लैक कमांडो बाबा की खास महिला सुरक्षा दस्ता बाबा के रहस्यों से एक एक करके परदा उठ रहा है और इन रहस्यों में सबसे दिल्चस्प है ये पिंक आर्मी जिसमें 5000 से ज्यादा जमान शामिल हैं और इससे ज्यादा चर्चा में है बाबा की महिला सेना जिसे बाबा सूरजपाल ने एक खास जिम्मेदारी दे रखी है बाबा सूरजपाल के प्रवचन के दौरान महिला प्लाठून कमांडर के टुकनेया तैनाथ की जाती थी इन महिलाओं को जल सेवा और सुरक्षा सेवा प्रमुख के जिम्मेदारी दी जाती थी इन महिला कमांडरों की ड्यूटी की जगे भी तैर रहती थी इनको पुलिस की तरह बाकाइदा बैज और आईडी कार्ड भी दिया जाता था बाबा सूरजपाल के हर सतसंग में इन महिला कमांडरों की फोर्स नजर आती थी सतसंग को भी थ्री लेयर सिक्योर्टी में इस महिला प्लाथून कमांडर की तुकडियों का एहम रोल होता था जब भी बाबा अपने प्रवचन के लिए सतसंग इस्तल पर जाते थे तब उनके आगे पीछे कुछ तुकडियां चलती थी यह कार्ड पुष्पा का है पुष्पा और जो की मतुरा की रहने वाली है यह नाराइनी सेना की कार्ड है नाराइनी सेना से जोड़ी हुई महिला है और भी मैं आपको ऐसे कई इहम कार्ड दखाऊंगा जो बाबा की सेना में रहते थे यह आप देख सकते हैं यह कार्ड है जिस पर लिखा वुआ है सुरक्षा सेना यह बाबा की सुरक्षा सेना में तैनात मीरा देवी का कार्ड है जो की हात्रस का है ऐसे कहीं एहम दस्ताबेज News 18 के हाथ में लगे है News 18 अपने कड़ोनों दर्शकों को दिखा रहा है कि आप देख सकते हैं ऐसे कही कार्ड है याँ पर जो ये कार्ड आप देख सकते हैं ये जल सेवा का कार्ड है जो जल की सेवा कारिकरम में आये जितने भी भक्त थे जो बाबा के परवचन सुनने आते थे उनकी सेवा में लगे हुए जो भी लोग थे उनको बाकाइदा कार्ड बनाई जाते थे जो की आप देख सकते हैं जल सेवा सेवादार का पहचान पर यही नहीं बाबा सुरजपाल के सत्संग में सबसे खास सुरक्षा कर्मी कोई है तो वो हैं बाबा के ब्लैक कैट कमांडो जो बाबा के एक इशारे पर जान देने को तयार रहते थे बाबा सुरजपाल की प्राइवेट आर्मी में नारायनी सेना, हरी वाहक और गरुण युद्धा नाम की तीन ठुकडियां है बताया जाता है कि नारायनी सेना की सुरक्षा गार्ड गुलाबी रंग की ड्रेस पहनते हैं हरी वाहक दस्ते की सुरक्षा गार्ड बूरे रंग की ड्रेस पहनते हैं जबकि गरुन सेना काली ड्रेस पहनती है इन्हें ही ब्लैक कमांडो कहा जाता है सबसे बारी सुरक्षा पिंक आर्मी करती है फिर हरी वाहक दस्ता होता है बाबा के सबसे करीब गरुन योद्धा यानि ब्लैक कमांडो रहते हैं बाबा की नाराइनी सेना यानि पिंक आर्मी म तैनाती होती है वहीं हरी वाहक सेना की टुकडी में 25 से 30 सेक्योटी अधिकारी होते हैं इसके साथ ही गरुण योद्धा यानि ब्लैक कैट कमांडो की संख्या 100 होती है एक प्रहे इस पर साथ तोर से आप देख सकते हैं नाराइन शरकार का नाम दखा हुआ है सदा और यह प्लाटून नंबर वन स्राइब स्यक्शण वन इसक्रणियों की में नाम और इल प्लाटून does a बाबा की आर्मी में उनकी अनुयायों को ही शामिल किया जाता है उनकी प्राइवेट आर्मी में 18-40 साल के युवक जादा होते हैं इन्हें ड्रस दी जाती है जिसके साथ में CT और डंडा भी होता है बाबा की सुरक्षा थ्री लेयर सेक्योर्टी में सबसे करीब कमांडो रहते हैं और बाबा की सुरक्षा और सत्संग में तैनात उसकी निजी सेना के जवान भीड को अपने कंट्रोल में रखते थे यहां तक की सत्संग का वीडियो भी बनाने से लोगों को रोकते थे जैसे कि भगवान कृष्ण ने अपने हाथ में सुदर्धन चक्र उठाया था ऐसे ही बावा का ये एक लोगो है आप साब देख सकते हैं कि जिस पर पीछ लिखा हुआ है सुदर्धन चक्र उंगली पर छपा हुआ है ऐसे एहम काड़ यहां पर पड़े हुए आप देख सकते हैं यह तारा चंद का काड़ है जो जिला मुख शेवादार है जो बावा की सुरक्षा में लगे हुए थे और आप देख सकते हैं कि इस पर साब थोड़ से लिखार हदी की संपूर ब्रमान में सदा सदा के लिए जैजैकार हो और उंगली पर सुदर्धन चक्र का लोगो है जो की बाबा का बताया जाता है यह सुरक्षा सेवा में लगी हुई गुड़ी देवी हैं यह उनका पहचान पत्र है मतलब बाबा अपने हर सदसंग में अपनी सुरक्षा की पूरी प्लैनिंग बना कर चलता था इसके बावजूद भी उसके इन सेवादारों की वज़े से हाथरस में इतना बड़ा हादसा हो गया हाथ में लाठी और सीटी लेकर हजारों की संख्या में इसकी ये प्राइवेट आर्मी अगर अपना काम सही से करती तो इतने लोगों की जान ना जा ले पस्तिती सूची जितने लोग उपस्तित होते थे उनके नाम के आगे ए लगता था पी लगता था आप देख सकते हैं साब तोर से उनका नाम बल्दियत क्रमांग और उसकी पूरी बाकाइदा कई भीनों से इसकी पूरी तैयारी की गई थी यानि सत्संग से जोड़ी हर सुरक्षा की जम्मेदारी ये प्राइवेट आर्मी करती थी यही नहीं बताया ये जा रहा है कि भगदर के वक्त बाबा को सुरक्षत निकाल कर ले जाने वाली यही प्राइवेट आर्मी थी